उत्तर प्रदेश में नगर निकाय के चुनाव की घोषणा हो चुकी है, जिसके बाद अब देखा जा रहा है हर राजनीतिक संगठन अपना दमखम दिखाने के लिए बेताब है। वही बात की जाए, हालाँकि अभी रायबरेली में कोई प्रत्याशी की किसी भी पार्टी ने घोषणा तो नहीं की, लेकिन इस दौरान हमारे साथ मौजूद है समाजवादी पार्टी के रायबरेली के मुखिया कहा जाए या जिला अध्यक्ष डॉक्टर इंजीनियर वीरेंद्र यादव, उन्हीं से जानना चाहेंगे क्या मुद्दे रहेंगे, किन मुद्दों को लेकर के इस बार समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी मैदान में आएँगे।
देखिए, समाजवादी पार्टी का अपना जनाधार है और समाजवादी पार्टी पहले भी अच्छा प्रदर्शन कर चुकी है। हम पहले भी कई बार नगर पालिका रायबरेली पे हमारे जिल रायबरेली नगर पालिका अध्यक्ष जीते हैं। अधिकांश वार्डों में हमारे सभासद जीते हैं। कई नगर पंचायतों में हम हमारे नगर पंचायत अध्यक्ष जीते हैं। और जो वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में नगरों में कोई काम नहीं हुआ है। आज भी नगरों रायबरेली शहर जैसे नगर की सड़कें टूटी हुई हैं। जल निकासी की जो समस्या है वो आप सब अवगत हैं। थोड़ी भी बरसात हो जाती तो पूरा शहर जलमग्न हो जाता है और एक एक गांठ कमर कमर पानी में आप सब मोटरसाइकिल निकालने के लिए मजबूर हुए थे। आप सबने प्रमुखता से खबरें भी दिखाई। तो रायबरेली शहर की स्थिति बहुत ख़राब है। भारतीय जनता पार्टी की जब से सरकार आई है, यहाँ की सड़कें टूटी हैं, पानी निकासी की कोई पर्याप्त सुविधा नहीं है, पानी का जलभराव रहता है। स्थिति ये है कि आज जो नगर पालिकाओं को काम करना चाहिए, नगर पालिका में जो स्वास्थ्य विभाग है उसमें कोई काम नहीं हो रहा है। आज भी मच्छरों की भरमार है। आप देख लीजिए, मच्छर काटने से तमाम बीमारियां होती हैं और इस तरह से मच्छर रायबरेली शहर में है कि उसकी कोई सीमा नहीं है। तो नगर पालिकाओं के जो काम है, जो उनका नैतिक दायित्व है, उन दायित्वों पर नगर पालिका पे जो भी अभी काबिज रहे भारतीय जनता पार्टी के लोग, उन्होंने कोई काम नगर पालिका रायबरेली में और जहां भी नगर पंचायतें भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष रहे, वहां कोई काम नहीं हुआ है।
अध्यक्ष जी, अगर बात किया जाए तो समाजवादी पार्टी से कुल कितने आवेदन हुए हैं रायबरेली जनपद से, और क्या लग रहा है किन मुद्दों को लेकर आपने जो आवेदन पत्र भेजे हैं ऊपर, किन मुद्दों को लेकर, किन बिंदुओं को लेकर आप अपने प्रत्याशी उतारेंगे?
देखिए, हमारी पार्टी के जो भी प्रत्याशी होंगे साफ सुथरी छवि के होंगे, वो निश्चित तौर से जनसेवक हैं, जो अच्छी सेवा दे सकते हैं, जिनकी छवि अच्छी है, लोगों के बीच में उनकी अपनी पकड़ है और लोग उनको पसंद करते हैं। समाजवादी पार्टी ऐसे कार्यकर्ताओं को तरजीह दे रही है और उन्हीं को हम लड़ाएंगे और निश्चित रूप से हमारे जो परिणाम होंगे वो सकारात्मक होंगे और हम अच्छे परिणाम, सुखद परिणाम में रहेंगे और हम निश्चित रूप से रायबरेली में बहुमत से नगर पालिका और नगर पंचायत अध्यक्ष पद पर चुनाव जीतेंगे।
अच्छा, कुल कितने लोगों का आवेदन आपने अभी तक भेजा है?
अभी आवेदन आ रहे हैं, अभी कल घोषणा हुई है, आवेदन पहले भी आ रहे थे, अभी आवेदन आने का सिलसिला जारी है और नगर पालिका रायबरेली में हमारे पास सात आवेदन आ चुके हैं। नगर पंचायतों में भी अच्छी संख्या में आवेदन आ रहे हैं, सभासदों के आवेदन भी खूब आए हैं।
अब एक दिन दो दिन के अंदर चयन समिति बैठ करके सभी आवेदनों का निस्तारण करेगी और अंतिम रूप देते हुए प्रत्याशियों को चयन कर देगी और आप सबको सूचित कर देगी।
जैसे कि samajwadiparty के जिला अध्यक्ष इंजीनियर वीरेंद्र यादव ने बताया कि लगातार आवेदन आ रहे हैं। अब देखने वाली बात यह है कि चुनाव जो कि रायबरेली की अगर बात की जाए तो प्रथम चरण में है और 4 मई को चुनाव होना है। अब इसको लेकर हर राजनीतिक संगठन अपने अपने प्रत्याशियों की व पार्टी की छवि को लेकर अपने उम्मीदवार उतार रहा है। अब देखने वाली बात यह है कि इस बार रायबरेली में अगर बात की जाए नगर पालिका में किस पार्टी का प्रत्याशी जीतता है, यह तो आने वाला समय ही बताएगा। Rahul Mishra, R express, Raebareli.